गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम C++ की टुटियोरियल क्लास स्टार्ट करेंगे और इंटोड़क्शन देखेंगे C++ का तो चलिए आये स्टार्ट करते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक मशीन है इलेक्ट्रोनिक डिवाइस है और इसका IQ लेवल 0 होता है इसके पास खुद का कोई दिमाग नहीं होता और हम इसे जो भी इंस्ट्रक्शन देते हैं यह सिर्फ उतना ही काम करता है अगर कोई परसन जो इसे इंस्ट्रक्शन दे रहा है इस परसन को कहा जाता है प्रोग्रामर प्रोग्रामर इंस्ट्रक्शन देता है कम्प्यूटर को और कम्प्यूटर उस टास्क को परफॉर्म करता है प्रोग्रामर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए इंस्ट्रक्शन को राइट करना होता है और instruction write करने के लिए उससे कोई न कोई programming language का use करना पड़ता है C++ भी एक programming language है तो कोई programmer C++ programming language का use करके instructions को write कर सकता है और उस instruction को हम computer में execute कराकर अपना task perform कर सकते हैं C++ के अलावा market में कई और languages हैं जैसे C, Java, PHP, etc कई सारी languages market में उपलब्द हैं और इन में से किसी भी एक language का use करके आप अपने instruction को write कर सकते हैं और computer पर उससे execute कराके अपना task perform कर सकते हैं यहां हम focus करेंगे C++ के उपर तो यह था C++ का introduction आईए देखते हैं C++ को हम computer में किस तरीके से use कर सकते हैं तो देखते हैं C++ के बारे में आगे C++ basically UPS concept पर आधारित है UPS का full form है object oriented programming system C++ object oriented programming system concept पर आधारित एक programming language है और वो इनके features का use करके अपने program को handle करता है तो देखते हैं C++ जो है वो UPS का use किस तरीके से अपने program पर करता है पहले हम देखते हैं कि C++ के पहले C language हुआ करती थी जिसमें programmers अपना program write करते थे बट C में कुछ ऐसी problems create होने लग गई जब program काफी बड़े होने लग गई तो प्रोग्राम एक बड़े program को जिसमें 50,000, 60,000 या एक लाक लाइन का code होता था उसमें बड़े program की complexity इतनी अधिक होने लग गई कि उसे handle करना मुश्किल होने लग गया इसके बाद introduce किया गया C++ programming language जिसमें बड़े program को छोटे छोटे objects में बाटा गया और उसे ups concept के साथ handle किया गया इससे C की जो complexity थी C के बड़े program की जो complexity थी वो काफी reduce हो गई तो बोला जा सकता है कि C++ programming या program write करने का एक अच्छा approach है अगर आप बड़े program को C language में लिखते हैं तो वो काफी complex हो सकता है और उसी program को आप C++ या ups concept के साथ program को write करेंगे तो वो program काफी असानी से आप handle कर सकते हैं तो इस तरीके से जब C language आई थी और नई language को जब introduce किया गया तो उसका नाम rename करके उसमें दो plus sign add किये गया एक्चुली यह C का increment operator है और इसका मतलब होता है एक step आगे तो C से एक step आगे था इसलिए इसका नाम rename करके C++ कर दिया गया आईए दिखते हैं आगे C++ में object oriented programming system का use किया जाता है और इसकी सबसे important जो point है वो है class and object C++ पूरी तरीके से class and object पर निर्भर करता है या एक प्रकार से हम बोल सकते हैं कि C with class को ही C++ कहा जाता है जब C से C++ को develop किया जा रहा था तब C में class को introduce किया गया और उसका नाम रखा गया C with class बाद में इसे rename कर C++ कर दिया गया तो class and object जो है ये C++ का एक महत्पूर्ण feature है और आईए हम देखते हैं class and object C++ में क्या भूमी का निभाते हैं तो देखते हैं सबसे पहले हम यह देखेंगे class and object की definition किस तरीके से define की गई है class एक blueprint होता है जिसके द्वारा एक class की design हम करते हैं और उससे कई objects को बनाया जाता है actual runtime पे working जो होती है वो object के साथ होती है object runtime entity होती है इसका मतलब यह सीधी सीधी बोल चाल की भासा में बोला जाए तो जब program run होते रहता है उस समय object पे working होती है actual working object पे होती है but object का creation class के थुरू होता है इसका मतलब है कि हम एक programmer या कोई programmer class की design तयार करता है और end user उस class की design का use करके कई objects को create कर सकता है runtime पर और objects की ही working में use की जाती है actual working object पे होती है but object create होता है class के दवारा तो class एक blueprint है और runtime entity को object कहा जाता है आईए हम इसे एक real example से देखते हैं अगर मैं किसी bike की बात करूँ जैसा आप यहां पर एक object देख रहे हैं इस object को में यह एक बड़ा object जो है वो छोटे छोटे object से मिलके बनाए यानि कि एक बड़ा program जो पहले काफी complex हुआ करता था और single entity हुआ करता था अब हम इसे छोटे छोटे objects में divide कर देंगे और इस छोटे छोटे part को handle करना काफी आसान होगा यह parts एक दूसरे से independent होगे but इन में एक message sending की facility एक दूसरे से communicate कर सकते हैं तो दो object एक दूसरे से communicate करेंगे but उनकी जो working होती है वो individual होती है अगर किसी object के किसी part में problem आती है तो पूरे object या पूरे entity को check करने की जरुवत नहीं है सिर्फ इस छोटे से हिस्से को repair करके हम सारे system को correct कर सकते हैं सेम इसी तरीके से अगर मैं real life example देखूँ इस car का design एक object oriented की तरह ही होता है car अपने आप में एक single entity ना हो करके इसमें कई objects होते हैं और उनको एक साथ implement किया जाता है तो एक बड़ा object बनता है जैसे आप यहाँ देखेंगे कि इसका जो tire है वो एक अपना single object है इसमें जो engine है वो अपना एक object है इसका जो chassis होता है वो अपने आप में एक object है यहाँ dashboard होता है वो अपने आप में एक object है तो जब इस car की design बनाई जाती है तो कई लोग मिल करके एक साथ design बनाते है एक person tire की design बनाता है एक person engine की design बनाता है एक person dashboard की design बनाता है अगर tire में कोई problem आती है तो उसके लिए dashboard या engine या chassis को check करने की जरुवत नहीं है सिर्फ उस expert को बुलाया जाता है जो tire को design किया था और सिर्फ ये वाले object को replace किया जाता है ना कि पूरे के पूरे object को तो इस तरीके से पहले जो C programming में एक single entity बनाई जाती थी जिसमें सारा का सारा एक बड़ा complex program होता था और एक छोटी सी problem आने पर पूरी की पूरी चीजों को हमें check करना होता था अब ये ऐसा काम हमें नहीं करना पड़ता है सिर्फ ये छोटी सी चीज को replace करके हम पूरे system को correct कर सकते हैं तो ये था हमारा complexity जो है हमारी काफी reduce हो गई है टायर वाले को engine की complexity जानने की जरुवत नहीं है टायर वाले को dashboard की complexity जानने की जरुवत नहीं है तो इस तरीके से हमारी जो बड़े program की complexity थी उसको reduce किया गया तो आए आगे देखते हैं हमारे जो oops concept में उसमें कुछ points define के गए है इन points को हम detail से समझेंगे कि ये points किस तरीके से object oriented programming language में help करते हैं और इनका क्या meaning होता है सबसे पहले हम देखेंगे class and object कुछ देर पहले हमने class and object के बारे में देखा class एक blueprint होता है और object एक runtime entity होती है जैसे आपको मैंने पहले भी बताया है कि class के द्वारा classic प्रकार का सांचा होता है हमें अगर बोल चल की language में बोले हैं तो classic प्रकार का सांचा होता है और एक सांचे से कई objects तियार किये जाते हैं अगर मुझे कोई नई टायर की design बनानी है तो जो designer है वो टायर नहीं बनाता बलकि उसका एक सांचा बनाता है और उस सांचे से कई tires को produce किया जाता है या manufacture किया जाता है तो classic प्रकार का blueprint या सांचा होता है और उसके द्वारा हम कई objects बनाए जाते हैं programmer class की design मनाता है और end user जो होता है वो class की design से वो अपने objects को create करता है abstraction और encapsulation जो हैं वो class से सिधा सिधा सम्बंदित है encapsulation को देखते हैं तो सबसे पहले अगर हम encapsulation को देखें तो इसमें अगर मैं एक जैसे function करने वाले सारे features को एक single unit में wrap कर देता हूं या same functionality वाले features को एक single package में या उसको एक box में बंद कर देने का जो concept है इसको बोलते हैं encapsulation wrapping up data member and member function into a single unit is known as encapsulation इसको हम कुछ real life example से समझ सकते हैं for example अगर मैंने आपका car का ही example लिया था तो अगर आप अपने car की या किसी भी vehicle के design देखेंगे तो इसमें जो engine होता है इस engine के अंदर चितने भी parts होते हैं वो same functionality से related होते हैं उनका काम होता है engine की working को perform करना उन सारे parts को एक single unit में बंद कर देना इसे कहते हैं encapsulation ऐसा करने से जो engine की complexity है वो reduce हो जाती है इसको एक हम example से देखते हैं कि आप अपनी bike सभी चलाते होंगे, अपनी scooty सभी चलाते हैं, कई लोग car चलाते हैं क्या आपको engine की working पता है? maximum लोगों को engine की working नहीं पता होती है, फिर भी आप असानी से अपनी car को चला लेते हैं, gear change कर लेते हैं, speed बढ़ा लेते हैं, brake लगा लेते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि engine की complexity है उसको encapsulate कर दिया गया है engine की complexity को एक box में बंद कर दिया गया है, और dashboard में इसकी handling का panel आपको दे दिया गया है और काफी easy तरीके से आप gear change कर लेते हैं, और अपनी गाड़ी को काफी असानी से आप चला लेते हैं तो engine की complexity को करम करने के लिए engine की जो parts है उनको encapsulate किया गया एक अंदाजा लगाईए, अगर आप ऐसा सोचेंगे कि engine के सारे parts आपको यहाँ दिख रहे हैं और dashboard नहीं है और आपको गाड़ी चलानी है, तो कितना tough हो जाएगा गाड़ी चलाना आपको सबसे पहले engine की working को सिखना पड़ेगा, gear change कैसे होता है उसके working सिखना पड़ेगा तभी आप असानी से गाड़ी चला सकते हैं, otherwise गाड़ी चलाना काफी कठीन हो जाएगा तो यह जो concept लाया गया, encapsulation, इसमें focus इस बात को किया गया था, जो complex code है उनको एक single unit में बंद कर देना, और उनका एक interface, आसान interface सामने provide करना ताकि complex से complex code को आसानी से हम handle कर सकें, तो यह encapsulation था, यहाँ पर मैंने real life की बात, real life example की बात कही है अगर मैं coding की बात करूँ तो encapsulation में data member और member function को एक single unit में बंद किया जाता है और इस single unit में बंद करने का जो role है वो class perform करता है यानि class ही एक encapsulate करता है जिसमें आपका data member और member function जो है encapsulate होते हैं तो इस तरीके से कई classes और object हम create कर सकते हैं आगे देखते हैं abstraction abstraction का मतलब होता है abstract data आपको provide करना सेम इसी तरीके का meaning अगर मैं देखूँ कि यहाँ पर engine की complexity को बंद किया गया और abstract data यानि interface आपको provide किया गया इसे data hiding के नाम से भी जाना जाता है C++ में data hiding कहा जाएगा और real life में अगर मैं कहूँ तो engine के parts को हमने hide कर दिया आपको engine के parts और उसकी complexity उसकी working नहीं दिखाई देगी वो पूरी तरीके से hide है आपको एक single abstract interface दिखाई देता है यहाँ पर abstract interface का मतलब है काफी आसान चीज़े आपको यहाँ पर dashboard में दिखाई देती है और थोड़ी सी practice करके आप काफी आसानी से अपना engine को handle कर सकते हैं तो यहाँ पर engine का जो complex data है वो encapsulate कर दिया गया है और उसके data यानि कि उसके parts को hide कर दिया गया है ताकि आप complexity कम हो जाए और आप आसानी से इसे चला सकें clear? तो यह दो दो point थे आपने देखा class and object थोड़े देर पहले मैंने आपको बताया encapsulation मैंने बताया कि single unit में बंद करना है और इसके पीछे roll अदा करता है class और जब हम बंद करते हैं तो कुछ न कुछ data हमारा hide हो जाता है कुछ छोटे से part को हम display करते हैं जो आसान होता है तो इसके बाद का जो चौथा point है वो है inheritance आईए देखते हैं inheritance को हम कैसे समझ सकते हैं inheritance को एक और नाम से जाना जाता है जिसे reusability कहा जाता है आप अपने पुराने code को दुबारा use कर सकते हैं पहले मैं इसे real life example से समझाता हूँ फिर हम C++ या technical language में आएंगे for example आपके पास एक car है मैं real life example में एक simple example लेकर चल रहा हूँ car का ये पुराना model है और आपको एक नया model launch करना है तो इसके लिए आपको पूरे dashboard को design करना पूरे engine को fit से design करना पूरे chassis को fit से design करना पूरे tire को fit से design करने की जरूबत नहीं है आप इसके नया model पे focus कर रहे हैं इसकी average पर इसकी mileage पर focus कर रहे हैं तो आपको सिर्फ engine को redesign करना होगा पूरा का पूरा धाचा structure दुबारा design करने की जरूरत नहीं है तो नए engine को कैसे design करेंगे देखते हैं पूराने धाचे को हम adopt करेंगे या inherit करेंगे टायर के धाचे को हम adopt करेंगे dashboard के धाचे को हम adopt करेंगे और पूराने design में ये सारी चीज़े सेम रहेंगी सिर्फ engine को redesign किया जाएगा यहाँ पर engine को redesign किया जाएगा तो हमने यहाँ पर reuse किया यहाँ पर टायर को री यूज कर लिया, यहाँ पर चैसिस को री यूज कर लिया, डैश बोर्ड को री यूज कर लिया, सिर्फ इंजन की डिजाइन नहीं बनी अगर inheritance नहीं होता तो हमें chases fit से design करना होता tire fit से design करना होता यह सारी चीजों को fit से design करना होता extra महनत, extra समय, extra पैसा, खर्चा होता तो हलाकि हम अभी जानते हैं कि हमारी real life की सारी चीजे object oriented है बट programming में C में इस तरीके का concept नहीं था और real life से ही हमने उसको implement किया था इसमें तो यह जो concept कहलाता है, यह inheritance कहलाता है पुरानी चीजों से कुछ चीजे inherit कर लेना और छोटे से part को edit करके नए model को launch करना एक example देखते हैं, यह पुराना model का mobile है जिसमें आपको कुछ features दिये हुए हैं इसमें मान लेते हैं, Wi-Fi नहीं है तो जब हमें नया mobile launch करना है तो feed से इसकी screen design करने की जरुवत नहीं है screen को inherit कर लेंगे, touch को inherit कर लेंगे इसके motherboard को inherit कर लेंगे, सारे चीजें inherit करके इसमें Wi-Fi add किया जाएगा और एक नया model launch होगा जिसमें पुराने सारे features तो होंगे प्लस एक additional features भी होंगे तो इस concept से हमारा time बचा, पैसा बचा और एक नया model काफी आसानी से हम तयार कर लिए हैं इस model को parent-child model भी कहा जाता है अगर मैं parent-child model को बोलूँ तो जो child है इसके पास parent की property तो होती ही है बट कुछ additional property भी इसकी self की property भी होती है तो अगर देखा जाए तो child के पास इससे ज़्यादा features होंगे तो जो child model होगा या जो नया latest model होगा वो अपने parent model से ज़्यादा feature रखेगा और इस ज़्यादा feature के लिए इसे ज़्यादा महनत करने की ज़्यादा भी नहीं है क्योंकि आधे से ज़्यादा या maximum features वो उपने parent से लिया है और उसे inherit किया है तो इस concept का use करके नये model को launch करना काफी आसान हो जाता है और आप अपने mobile पर इसका example भी देखते होंगे कि आपके whatsapp पे update आता है तो काफी सारी चीज़े उसमें पुरानी same रहती है बस कुछ calling के feature जैसे add किया जाएगा तो update होगा तो नए feature add हो जाएगे इसके लिए पीछे जो reason है वो object oriented programming system का ही है तो ये inheritance था और inheritance को हम detail से आगे समझेंगे चार-पांच प्रकार के inheritance होते है कि किस inheritance में किस तरीके से data और functions inherit होते है इसके बारे में हम detail से देखेंगे तो अगला point आते हैं polymorphism के उपर ये हमारा पांचवा point है इससे देखते हैं detail में polymorphism polymorphism object oriented programming system का एक बहतरीन feature है और ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है poly और morphism poly means होता है more than one morphism मतलब होता है form या रूप अगर किसी object के एक से अधिक रूप होते है एक से अधिक functionality होती है उसे polymorphism कहा जाता है polymorphism को आप अपने real life में काफी पसंद भी करते हैं और इसके काफी सारे example आपके सामने अभी भी मौझूद है जैसे मैं आपके सामने एक example लेता हूँ आपके smartphone का आपका जो smartphone है वो एक polymorphic object है सिधी सिधी meaning है ये कभी आपके लिए camera बन जाता है कभी FM बन जाता है कभी cellphone बन जाता है कभी player बन जाता है आपके इसमें घाना सुन सकते हैं कभी FM सुन सकते हैं कभी आप photo click कर सकते हैं कभी और भी सारे features इसमें sensors add करते जा रहे हैं कभी आपकी heartbeat ना आप सकता है और काफी सारे आप अब देखेंगे कि एक object जो है वो अलग-अलग रूप में आपके सामने आता है किसी समय वो camera के रूप में आएगा किसी के समय वो FM के रूप में आएगा अगर ये object polymorphic नहीं होता तो आपको अपनी जेब में अलग से camera, अलग से FM, अलग से phone, अलग से player चार objects को carry करना होता, चार objects को charge करना होता, ज़्यादा space लगता, चारों की maintenance होती और चार बार आपको objects खरीदने पड़ते हैं, यहाँ पर एक ही object चारों काम कर रहा है तो इस तरह के का object polymorphic object कहलाता है और यह काफी popular होता है अगर यह functionality आपके programming में आ जाए, आपके programming में एक ही program कई तरीके से काम करने लग जाए कभी वो जिसे आप ATM machine में देखेंगे, आजकल की ATM machine है वो polymorphic भी है आप उसमें balance check कर सकते हैं, cash withdrawal कर सकते हैं, cash deposit भी कर सकते हैं तो वो machine दो तरीके से काम करती है, वो deposit का भी काम कर रही है और वो tellering का भी काम कर रही है तो आजकल की जो latest ATM machine है वो polymorphic है पहले दो machine लगाई जाती थी, एक machine tellering का काम करती थी और एक machine deposit का काम करती थी तो दो machine को handle करना होता था, दो अलग space लगते थे, दो machinery लगती थी, सारी चीजें double होती थी दोनों को अलग-अलग electricity देनी होती थी, इनका नया polymorphic version आया, एक ही machine लगाई गई, ये tellering और deposit दोनों काम करती है एक ही machine में आप पैसा जमा भी कर सकते हैं और उसी machine से पैसा deposit भी कर सकते हैं तो ऐसा करने से फायदा ये होता था कि deposit वाली machine जब फूल हो जाती थी तो इसे खाली करना पड़ता था और tellering वाली machine जब खाली हो जाती थी तो इसमें से पैसा निकालके इसमें डालना पड़ता था इसमें समय भी लगता था और human effort भी लगता था अब जो नई polymorphic machine आई है इसमें tellering भी हो जाता है लोग जैसे जैसे इसमें deposit करते जाते हैं ये fill up होते जाता है और फिर tellering करते हैं या cash withdrawal करते हैं तो इसी में से निकलते जाता है तो ये काफी automated system है जिसमें human effort कम लगता है machinery के charges भी कम है जिसे display एक ही same display पर दोनों काम हो जाएगा एक ही panel पर cash deposit भी हो जाता है और withdrawal भी हो जाता है और साथी साथ deposit वाला जो cash है वो tellering के लिए available होते जाता है तो इस machine में cash खतम होने की संभावना बहुत कम हो जाती है पुराने model के अपेक्छा है तो आप देख रहे हैं कि जो नया model आया है यह काफी ज़्यादा advanced है पुराने model से यह ऐसा तभी संभा हुआ है क्योंकि इसमें polymorphism किया गया है यह एक ही machine दो तरीके से काम कर रही है और दोनों एक दूसरे को support करते हुए आगे बढ़ते हैं तो यह polymorphic object का example है जो हम real life में use करते हैं और काफी popular है same mobile की तरह लेकिन क्या हो अगर हमारे programming language में polymorphic होने लग जाए यानि कि हम एक program लिखें और वो program एक से अधिक तरीके से functional function दे हमको यानि एक code को ही हम कई तरीके से use कर सकते हैं इसके इसे हम technically जब polymorphism पढ़ेंगे जो की unit 3 में आपको मिलेगा जब हम detail से polymorphism पढ़ेंगे तो आपको technically समझ में आएगा कि code में polymorphism कैसे होता है बट मैं एक छोटे से example से आपको बताना चाहता हूँ जैसे कि मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ 3 plus 2 यह plus एक operator है जो दो numbers को add करता है अगर आप देखेंगे कि plus यहाँ पर मैं किया तो यहाँ पर आएग output 5 तो plus operator जो है वो दो numbers को add करता है यहाँ पर मैं लिखता हूँ 3.5 plus 2.5 यह दोनों numbers को भी यह add कर देगा plus operator तो इसका जो output है वो आपको आएगा 6 आपने देखा कि यह दो integer number को plus add कर रहा है दो float number को add कर रहा है लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखूँ मोहन प्लस कुमार यह यहाँ पर जो plus operator है वो दो नाम को add नहीं कर पाएगा C में plus operator के पास यह facility नहीं है कि वो दो नाम को add करके इस तरीके से output दे दे आपको लेकिन C++ में आप यह operation perform कर सकते हो तो आप देख रहे हैं कि यह प्लस operator है वो polymorphic है वो number को भी add कर रहा है float को भी add कर रहा है दो string को भी add कर रहा है दो date को भी आप add कर आ सकते हैं जैसे 3, 6, 20, 20, plus 2 अगर आप एक date और एक number को plus से आप add कर आ सकें तो इसका जो output होगा वो होगा 5, 6, 20, 20 यह facility C में उपलब्द नहीं है क्योंकि उसमें object oriented programming system का use नहीं किया जाता और polymorphism में वहाँ पर नहीं होता है अगर polymorphism में आपके पास हो रहा है तो plus operator से आप देखेंगे कि plus operator polymorphic है कभी वो number को add कर रहा है कभी float को add कर रहा है कभी string को concat कर रहा है कभी date को add करके नई date generate कर रहा है तो इस तरीके से अगर plus operator यहाँ polymorphic हो जाए तो एक ही operator से हम कई काम काफी असानीत से कर सकते हैं जो कि आगे आने वाली कई languages में जैसे python वगेरा में आपको काफी बड़ी मात्रा में polymorphism दिखाई देगा तो अगले point पर आते हैं dynamic binding और message passing हम इन दोनों points को एक साथ देखेंगे dynamic binding और message passing तो शुरुवात में हमने देखा था class and object में divided रहता है हमारा एक बड़ा program एक बड़े program को छोटे छोटे objects में हम divide कर देते हैं और इन छोटे छोटे objects को handle किया जाता है जब इन छोटे छोटे objects को एक साथ working में लाय जाता है implement किया जाता है तो ये बड़े object की तरह मिल कर काम करते हैं जैसा मैंने आपको car में एक example बताया कि car में ये tire है ये engine है ये sorry chassis है engine है dashboard है तो ये जो object है ये tire का होगा engine का होगा dashboard का होगा chassis का होगा इसी तरीके से fuel tank और अलग-अलग छोटे छोटे objects को जब पूरा मिलाय जाता है तो पूरा ये combined object जो होता है वो कहलाएगा आपका जो हमारा output चाहिए था जो हमारा final task था जिसका हम नाम दे सकते हैं car तो car बनाने के लिए हम इस छोटे-छोटे objects पे work करके last में इनको मिलाया जाता है और मिलाने के लिए हम इनकी dynamic binding करते हैं इन दो objects के बीच में binding होती है इससे dynamic binding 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 दो प्रकार की होती है हम यहाँ पर concept ले रहे हैं dynamic binding की binding तो पुराने c language में भी होती थी binding दो प्रकार की होती है static binding और dynamic binding static binding का मतलब होता है कि यह यहाँ पर fix कर दिया गया है इंजन टायर से fix रहेगा यह static binding है फर्स टाइम जो binding कर दी गई है वो fix होगा ऐसी binding पहले c में भी होती थी बट अगर क्या हो कि इंजन कभी first टायर से bind हो जाए और कभी second टायर से bind हो जाए तो dynamic binding का मतलब है कि हम इसकी position कभी भी change कर सकते हैं ऐसा c में नहीं होता था c में यह facility नहीं थी जिसको जिस चीज से bind किया जाता था वो उसी चीज से हमारा bind होता था लेकिन c++ या object oriented programming language में यह facility है कि आप dynamically कोई भी चीज कभी भी runtime पर आप उसको change करवा सकते हैं इसका मतलब यह है कि आपका जो dashboard है अभी आपका जो car का model होता है उसमें dynamic binding उपलब नहीं होती है dashboard आपके पास सामने ही होता है क्या हो कि कभी dashboard पीछे की तरफ चला जाए जैसा कि आज कल automated car में आप देखेंगे कि यहां का जो आपका जो इसका इच्छत होती है वो काफी तरीके से change हो जाती है या यह morphic करता है या change कर सकते हैं आप इसको तो dynamic binding में आप दो object के बीच में जो binding है उसको run time पर कभी भी change कर सकते हैं static binding पहले से उपलब देथी dynamic binding के facility object oriented programming system में implement की गई है और यह काफी अच्छा feature है इसको जब आप टेक्निकली देखेंगे तो आपको यह समझ में आया कि dynamic binding किस तरीके सोती है मैं छोटा सा एक real life example बताता हूं आपको जिससे आपको थोड़ा सा clear हो जाएका dynamic binding आपके mobile में एक एप होता है Facebook का जो लगबग maximum लोग यूज करते हैं Facebook जब आप एप को open करते हैं तो आपका जो यह एप है वो Facebook के server से connect हो जाता है यह static binding है वो एप Facebook के server से ही connect होगा वो टेलिग्राम के server से connect नहीं हो पाएगा या किसी और server से यह एप जो है इसकी binding Facebook के server से ही बनाई गई है यह static binding है लेकिन आपका जो Chrome है Chrome प्राउजर आप open करेंगे उसमें आप Facebook के server से भी connect हो सकते हैं टेलिग्राम के server से connect हो सकते हैं वेब WhatsApp के जरीए WhatsApp के server से भी connect हो सकते हैं तो यह जो Chrome होता है वो एक प्रकार से dynamic binding आपका करता है हलाकि Facebook में भी dynamic binding होती है लेकिन वो server से होता है एक ही server के अंदर अलग-अलग objects के जरीए वो अलग-अलग objects से dynamic binding तो कर लेता है बट अलग server पर नहीं जा पाता है अगर बड़े level पर देखें तो समझने के लिए काफी असान है कि Facebook में जो app होता है वो static तरीक YouTube से कभी Insta कभी Telegram सबसे binding करता है तो यह जो binding हो रही है वो dynamic binding है आप जो भी address देंगे उसके server से वो bind होता है तो ऐसा करने से काफी असानी से आप बड़े object को बड़े area को cover कर सकते हैं clear अगले point में आते हैं हम message passing सारे objects को हम एक single unit में जोड़ने के बाद हमारे पास इनके बीच कुछ communication का जरिया generate करना जरूरी था क्योंकि यह जो object है वो individual independent working करते हैं यह जो tire अलगा independent working करेगा engine अलग इंडिपेंडेंडेंट टायर पंचर हो गया तो engine काम करना बंद नहीं करेगा engine की functionality अलग है और independent dashboard और यह सारे चीजों से लेकिन यह दो objects के बीच में communication के लिए हमने या programmer जो C++ के developer है उन्होंने message passing का एक concept भी इसमें add किया जिसमें एक object दूसरे object को कुछ message pass कर सकता है यह message जो है अगर technically बोलें तो argument passing की तरह होते हैं और argument भेज कर एक object दूसरे object के पास कुछ message पहुंचा सकता है तो इस तरीके से यहाँ पर होने वाली कोई गड़बडी का message dashboard में जैसे engine में कोई fuel खतम हो रहा है या engine की engine oil खतम हो रहा है या पीछे fuel tank है यहाँ पर fuel खतम हो रहा है तो यह लोग dashboard को message बेज करके कुछ information दे सकते हैं यह हम real life की बात कर रहा हूँ real life example की तो dashboard पर आप display पर देख सकते हैं कि आपका fuel खतम हो रहा है कि नहीं हो रहा है और अगर object oriented programming system के बात करें तो एक program जो है उसमें जो कई सारे objects होते हैं वो एक दूसरे को message पास करके अपनी status और अपनी working के progress को एक दूसरे को inform कर सकते हैं कुछ values भी दूसरे जगा दूसरे objects को पास कर सकते हैं जैसे कोई काम है वो 3-4 step में होना है for example आप form भरते हैं exam का तो पहले form fill up करते हैं personal detail देते हैं fees pay करते है admit card होता है उसके बाद आपका result आता है तो यह जो result वाला जो object है इससे message से data यहां भीजा जाता है इससे message से data यहां और जो सारी process में जाती है तो result में आपका सारा data होता है जो नाम आपने सुरू में भरा था वो नाम यहां पर print होगा जो class and subject आपने select किये वो class and subject यहां होंगे जो आपने exam दिया उसके marks यहां होंगे यह सारी details जो है message passing के थूँ एक object से दूसरे object में जाती है और हमारा काम काफी असान हो जाता है तो यह message passing के facility आपके पास उपलब है तो इस तरीके से हम यह object oriented programming system के जो concept थे, कुछ features थे, कुछ point थे उनको हमने देखा